हेलो दोस्तों, अगर आप भी अपने मोबाइल के अंदर new google pay account को क्रिएट करना सीखना चाहते हो, उसमें बैंक अकाउंट को ऐड करना सीखना चाहते हो, तो आज के इस video में हम आपको यही बताएंगे कि किस तरीके से आप अपने मोबाइल के अंदर google pay account को क्रिएट कर सकते हो, उसमें बैंक अकाउंट को ऐड कर सकते हो। तो इसके लिए आपको इस video को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है दोस्तों। आज के इस video में हम आपको कंप्लीट जानकारी देंगे। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए video को कर लेते हैं स्टार्ट। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको क्या करना है, google pay application को अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड करना है। लिंक आपको इसकी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी, आप वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद आप जिसे ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा दोस्तों। अगर आप अदर कंट्री से हो तो यहाँ से अपनी कंट्री सेलेक्ट कर सकते हो। इंडिया ऑटोमेटिक फिलअप रहती है यहाँ पर सेलेक्ट, अगर इंडिया से हो तो। अब आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर ऐड करना है। जो भी मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक है वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। और यहाँ पर फिर आपको नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो आपको यहाँ से नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पर अपने मोबाइल की जीमेल और यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर देखने को मिल जाएगा दोस्तों। तो आपको यहाँ पर नीले कलर में ऑप्शन देखने को मिलेगा एक्सेप्ट कंटिन्यू, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। आपके जो भी मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ऑटोमेटिक यहाँ पर फिलअप हो जाएगी ओटीपी। तो आपको कुछ भी नहीं करना है। अगर आपकी ओटीपी ऑटोमेटिक फिलअप नहीं होती है तो आप यहाँ पर कर सकते हो। फिर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको यहाँ से not now कर देना है। Not now करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट लिंक करना है दोस्तों, ऐड करना है। तो बैंक अकाउंट जब तक आप ऐड नहीं करोगे तो आप किसी भी बैंक अकाउंट में मनी ट्रांसफ़र नहीं कर पाओगे, ना ही आप रिसीव कर पाओगे। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ देख सकते हो ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर कई सारे बैंक देखने को मिल जाएंगे। आपका अकाउंट जिस भी बैंक में है आपको यहाँ पर देख लेना है। अगर आपको यहाँ पर आपकी बैंक नहीं भी देखने को मिलती है तो ऊपर की तरफ आपको यहाँ पर सर्च बार मिलता है, आप यहाँ पर सर्च भी कर सकते हो दोस्तों। तो यहाँ पर देख सकते हो हमें बैंक ऑफ बड़ौदा में हमारा अकाउंट, तो यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा है, हम इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे क्लिक करोगे आपको यहाँ पर अलाउ करना है। अलाउ करने के बाद आपको यहाँ पर आपका जो भी मोबाइल नंबर होगा वो देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर कंटिन्यू करना है दोस्तों। इससे ये पता लगेगा, आपका वेरीफाई होगा कि आपका जो मोबाइल नंबर है वो बैंक अकाउंट से लिंक है या नहीं है दोस्तों। तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से वेरीफाई किया जाएगा आपका मोबाइल नंबर। तो आपको यहाँ पर कुछ सेकंड वेट करना होगा, आपको यहाँ पर बैक नहीं जाना है। आपको जिस तरीके से ये वेरीफाई होगा तब तक आपको वेट करते रहना है। कुछ ही सेकंड लगेंगी दोस्तों वेरीफाई होने में। फिर आपके बैंक अकाउंट यहाँ पर देखने को मिल जाएगा दोस्तों। जो भी आपका बैंक अकाउंट होगा तो यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर देखने को मिलेगा। तो हमारे बैंक अकाउंट यहाँ पर तीन है।
बैंक ऑफ बड़ौदा में। तो हमें यहाँ से अब अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना है। जिस अकाउंट से आप google pay account को चलाना चाहते हो तो हमने यहाँ से सेलेक्ट कर लिया है। अब आपके सामने कुछ इस तरीके से प्रोसेसिंग होगी। और अगर दोस्तों अगर आपकी यूपीआई आईडी पहले से ही बनी है तो आपके यहाँ पर यूपीआई आईडी फिर फिलअप करने का ऑप्शन नहीं आएगा, वो ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगी। दोस्तों आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको यहाँ से इसे नो thanks करना है और यहाँ से आ जाना है बैक। बैक आने के बाद आपको अपनी प्रोफाइल वाले यहाँ देख सकते हो, आपको अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है। हमारा google pay account क्रिएट हो चुका है, हमारा बैंक अकाउंट भी लिंक हो चुका है दोस्तों, ऐड हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हो एक बैंक अकाउंट यहाँ पर ऐड हो चुका है। आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर और जीमेल भी आपको यहाँ पर सारी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी दोस्तों। तो अगर आपकी यूपीआई आईडी नहीं बनी है और आप फ़ोनपे या पेटीएम वगैरह का यूज नहीं करते हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता देना है। अगर आपका यूपीआई आईडी नहीं बना है तो किस तरीके से हम google pay account को चला सकते हैं दोस्तों, कैसे हमें बैंक अकाउंट ऐड करना है, तो इसके लिए हम आपको दूसरी वीडियो बना देंगे अगर आप हमें कमेंट करके बताओगे दोस्तों। तो, तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो।